स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं नीरज फ्रॉम ANSS STUDIO। दोस्तों, जो मेरे एक्सपर्ट ALBUM का यानी AI वर्जन 2025 वाला जो यूज़र हैं उनके लिए मैं DM पैक 2 का फ्री UPDATE करने जा रहा हूं। कैसे चलेगा जिसको ऑपरेट करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। और जो मेरा डेटा है, जो मेरा हार्ड ड्राइव में हमने ड्राइव का लिंक दिया है, एक तो उसमें कोई पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है, आपको डाउनलोड करना है और जहां टेम्पलेट का लोकेशन होता है वहां पे आपको सेव कर देना है। और सेव कैसे करना है, सिंपल सा आपको क्या करना है, जो मेरा ड्राइव है मैं दिखा देता हूं आपको। ड्राइव का लिंक शेयर करूंगा, आप लोगों को डाउनलोड करना है। और डाउनलोड करने के बाद जो मेरा ALBUM का सॉफ्टवेयर होता है, जैसे यहाँ पे देखेंगे तो टेम्पलेट्स डेटा के अंदर यहाँ पे DM पैक 2 ये लिखा हुआ है, ऐसे ही आपको डाउनलोड करना है और राइट क्लिक करके सिंपल सा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हियर कर देना है। जैसे एक्सट्रैक्ट हियर करेंगे तो सिंपल सा एक फोल्डर बन जाएगा DM पैक 2। यहाँ पे वेडिंग DM पैक 2 होगा जिसके अंदर ये सारे टेम्पलेट्स होंगे। अब ये चलाना कैसे है, तो सिंपल सा क्या करना है, जो हमारा डोंगल लगा लेना है आप लोगों को। जैसे डोंगल आपने अटैच कर लिया और अटैच करने के बाद ये सॉफ्टवेयर ओपन करेंगे। और उसके पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं, जो ये मान लीजिए कि मैंने फ़ोटो आपको रखा हुआ है और फोटोग्राफ्स मान लीजिए इसमें रखा हुआ है। हम डीएम की बात करते हैं तो बीसीजी के नाम से हमने एक फोल्डर यहाँ पे बना रखा है। बीसीजी के अंदर जो क्या है, कुछ फोटोग्राफ्स हमने यहाँ पे डाल दिया है, जिसके ऊपर मैं आपको पोर्ट्रेट का जो सीट होता है, जो डीएम होता है, उसके लिए मैं बात कर लेता हूँ। इसको आपको बना के कैसे होता है दिखा देता हूँ। तो ये हमने डीएम के नाम से यहाँ पे फ़ोटो रख दिया सिंपल सा। यहाँ से जैसे आप लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं वही काम करना है, जैसे DM 2 लिख दिया और यहाँ से प्रोजेक्ट लोकेशन है। प्रोजेक्ट लोकेशन मान लीजिए फोटोग्राफ्स हमने दिया हुआ है फोटोग्राफ्स 1 में, तो मैं बीसीजी दे देता हूँ और इमेज फोल्डर भी बीसीजी दे देता हूँ, ताकि कंफ्यूजन रहता है कि प्रोजेक्ट कहीं और जाएगा, फोटो कहीं और होगा, तो उससे ना देके मैं दोनों का लोकेशन सेम कर दिया। और यहाँ पे 1236 का जो साइज़ होता है वो दे दिया। टेम्पलेट लोकेशन में मैं पैक 2 की बात कर लेता हूँ, पैक 2 वाला दे दूंगा। जैसे प्रोजेक्ट करूँगा, जैसे सिंपल आप लोग करते आए हैं, यहाँ पे ये दिख जाएगा। और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है फोटोग्राफ्स, जैसे 2 लेना है, 4 लेना है, 6 लेना है, और वन क्लिक क्लिक करेंगे तो सिंपल सा आपका क्या होगा, डिज़ाइन कन्वर्ट होके ऑटोमेटिक आपका ये डिज़ाइन बन जाएगा, जो कि नया वाला डिज़ाइन है उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। अगर फोटो को मूवमेंट देना है तो यहाँ से प्लस माइनस करके लेफ्ट राइट करना है, जैसे आप लोग करते आए हैं वो आप कर लेंगे।
दूसरा मैं बात कर लूं कि अभी क्या है, जैसे एआई करके मैं डिज़ाइन करता हूं तो उसमें लिमिटेड फोटो, यानी कि जैसे पांच फोटो सेलेक्ट किया तो पांच का डिज़ाइन होता है। लेकिन मेरे को लगता है कि हर सीट पे अलग अलग फोटोग्राफ्स डाल दूं तो क्या हुआ, इसमें एक और फीचर आ गया है कि जैसे चार फोटो सेलेक्ट किया, यहाँ पे दिखा देगा फोर इमेज सेलेक्टेड, और इसके अंदर जो टेम्पलेट्स मैं दे रहा हूँ चौवन हजार सात सौ सत्तावन टेम्पलेट्स दे रहा हूँ जो कि बिल्कुल फ्री है। और जैसे अभी बात कर रहे थे चार इमेज सेलेक्ट हो गया है। यहाँ पे क्या है, एक ऑप्शन रहता है ऐड टू पेज का, यहाँ पे क्लिक किया, पहला पेज ऐड हो गया। फिर सेम ये फोटो ले लिया, मान लीजिए खाली गर्ल का ही हमें बनाना है, चार फोटो, चाहे दूसरे सीट पे मान के चलिए कि हमने पांच फोटो ले लिया, यहाँ पे क्रिएट कर दिया, ये दो पेज हो गया, यहाँ काउंट भी करता रहेगा, दो पेज हो गया। तीसरा फोटो में जो यूज है फोटो वो भी अगर लेना है आपने तो सिंपल सा एक फोटो ऊपर का, तीन फोटो यहाँ ले लिया, चार फोटो यहाँ ले लिया। ये आपको लगता है कि पाँच छः फोटो लगाना है तो ये मैंने एक और फोटो ले लिया, अब फिर से क्रिएट कर दिया, तो यहाँ पे तीन पेज हो गया। अब मैं क्या करूँगा, वन क्लिक जैसे क्लिक करूँगा ऑटो ALBUM का, तो ये क्या करेगा, जितना पेज हमारे सेलेक्टेड हमने किया है, तीन पेज हमने सेलेक्ट किया, हर पेज पे अलग-अलग फोटो और अलग-अलग स्टाइल से, अलग-अलग डिजाइन से ये सेव करके आपको दे देगा। तो ये कमाल का फीचर है। और किसी भी बैकग्राउंड्स में या आपको लगता है कि कोई बैकग्राउंड बदलना है तो जैसे साइड में आपका बैकग्राउंड है उसका थीम बदल सकते हैं। अगर कितने लोगों का रिक्वायरमेंट था कि वाइट पे डिज़ाइन करना है तो कैसे करना है, तो दोस्तों मैं ये बता दूं आप लोगों को, ये तीन डिजाइन बन जाने दीजिए, फिर आपको गाइड कर दे। जैसे तीन पेज बन गया तो सक्सेस हो गया। अगर आप लोग को लगता है वाइट पैटर्न पे काम करना है तो सिंपल सा बैकग्राउंड के अंदर चेंज फोल्डर करना है और यहाँ पे डिफॉल्ट का एक ऑप्शन हमारा होता है, इसको क्लिक कर देंगे तो ये क्या होगा, जो भी आप लेआउट इसमें सेलेक्ट करेंगे, जैसे एक फोटो हमने ये कर लिया, दूसरा कर लिया, तीसरा कर लिया, चौथा कर लिया। अब इसको जैसे वन क्लिक करेंगे तो ये डिफॉल्ट यानी वाइट पेज को ही ऑटोमेटिक उठा के आपको पेस्टिंग कर देगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, जितने बार चेंज करेंगे उतने बार डिजाइन चेंज होएगा। कितने लोगों का कंप्लेन था कि आप लोगों का जो बैकग्राउंड है वो वाइट पैटर्न पे आजकल चल रहा है, वाइट पे नहीं है, तो इस टाइप से करके आप लोग वाइट पे भी काम कर सकते हैं। तो दिवाली का शुभकामनाएं और साथ में ये आप लोगों के लिए हमारे तरफ से गिफ्ट है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं, अगर ये वीडियो को यहाँ तक आपने देखा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करके नोटिफिकेशन पाते रहें। Thank you so much, have a nice day.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.